आप सबके मांग पर मैं ले आया हूँ टाटा पंच के Pure वेरिएंट यानी कि बेस वेरिएंट का पूरा का पूरा walkaround. तो इस वीडियो में बात करेंगे कि इस प्योर में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं और अच्छी बात यह है कि मुझे इसका रिदम पैक मिल गया है और इसकी जो कीमत शुरू होती है वो 549 लैक्स एक्स शोरूम दिल्ली है और जब रिदम पैक इसमें ऐड होता है तो उसकी एक्स्ट्रा कीमत आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ चुकानी पड़ती है। तो इस Pure रिदम में आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं और क्या आपको बेस खरीदना चाहिए या नहीं, इन सब का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि इस प्योर में आपको क्या क्या चीज़ें मिलने जा रही हैं। तो ये है Tata Punch Pure की चाबी, इस तरीके से है, कोई इसमें रिमोट वगैरह नहीं मिलने वाला है। दो चाबियाँ आपको मिलने वाली हैं। और अब बात कर लेते हैं डिज़ाइन की। तो इसके अगर आप सामने से इसे देखेंगे तो पूरी की पूरी वही पंच नज़र आएगी जो आपने टॉप वेरिएंट में ऑलरेडी देख रखा है। यहाँ पे आपको नॉर्मल हेलोजन बल्ब के साथ में हेडलैम्प मिल जाता है और यहाँ पर भी आपको हेलोजन बल्ब नज़र आने वाले हैं जो कि अपना अपना काम करते रहते हैं। कोई एलईडी डीआरएल नहीं मिलता है। ग्रिल पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगा, टाटा का लोगो मिल जाएगा और वो जगह वहाँ पर खाली छोड़ी गई है, वहाँ पर हॉर्न की आवाज़ बाहर आती है जैसे सामने वाला हट जाए, तो अच्छा ये लगने वाला है। और ट्राई एरो का यहाँ पर भी आपको पूरा का पूरा साइन मिलेगा, जैसे कि आपको ऑलरेडी मैंने टॉप वेरिएंट में दिखाया था। थोड़ी थोड़ी क्वालिटी में आपको फ़र्क लग सकता है, लेकिन यहाँ पर भी आपको पूरा का पूरा वही अंदाज मिलने वाला है। रेडिएटर झाँकता हुआ नजर आ जाएगा। अप्रोच एंगल अच्छा है। फॉग लैंप हाउसिंग खाली मिलने वाली है जिस पर आपको काम करवाना है। अगर फॉग लैंप चाहिए तो आप यहाँ पर लगवा सकते हैं। तो ये सब कुछ आपको सामने से मिलने वाला है। बहुत ज़्यादा सुना सुना नहीं लगेगा, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको मिसिंग मिलने वाली हैं जो कि साफ साफ इसमें नजर आ रही हैं। अब देख लेते हैं साइड प्रोफाइल और वहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिलती हैं जान लेते हैं। तो आइए साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको पंच में पूरा का पूरा एक बेसिक अंदाज मिलने वाला है, कोई रूफ रेल नहीं मिलने वाला है। एंटीना देखिए नॉर्मल वाला मिलेगा, हालांकि यही एंटीना आपको बहुत सारे वेरिएंट में इसके मिलता है। और यहाँ पर ये जो मिल रहा है आपको ओ आर बी एम, ये आपको ब्लैक कलर का बॉडी कलर नहीं मिलता है, इस पर आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर और सारी चीज़ें मिसिंग मिलने वाली हैं। यहाँ पर बॉडी कलर डोर हैंडल नहीं मिलेंगे, नॉर्मल मिल जाएंगे, रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह सब आपको मिसिंग मिलेगा। ये दरवाज़ा ऐसे ही खुलता है जैसे आपने और नॉर्मल पंच में भी आपने टॉप वेरिएंट में देखा है। और पूरा का पूरा ये प्लास्टिक का इस्तेमाल यहाँ पर मिलने वाला है। बड़ा सा विंडो एरिया मिल जाता है, ये ऑलरेडी आप एक्सपीरियंस कर चुके हैं इसके टॉप वेरिएंट में। और जो आपको कुछ चेंज नहीं मिलने वाला है, अगर क्लैडिंग की बात करें, यहाँ जो नीचे जा रही है पूरी, तो ये प्लास्टिक का पूरा अच्छा इस्तेमाल मिलने वाला है। यहाँ पर भी देख के आपको लगेगा कि आप कोई और वेरिएंट नहीं देख रहे हो, तो ये अच्छी बात है। और अगर इसके व्हील की बात करें तो यहाँ पर क्योंकि ये बेस वेरिएंट है तो एक कौन सा मिलने वाला है तो ये दिखा देता हूँ। Hundred eighty five seventy R fifteen का स्टील व्हील यहाँ पर मिलेगा, कोई अलॉय वगैरह यहाँ नहीं मिलेगा। और ये इससे इसकी दूरी है, तो थोड़ा सा लगेगा कि ये थोड़ा पहिया और बड़ा होता तो अच्छा रहता, लेकिन मुझे लगता है कि जिस ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में जो दिया गया है इसे, ये जस्टिफाइड है। तो यहाँ पर ये चीज़ें मिल जाती हैं। और अब दिखाता हूँ आपको कि रियर में क्या-क्या चीज़ें आपको मिलती हैं और वहाँ पर बूट भी एक्सेस करके आपको दिखाएंगे। तो आइए, तो अब बात कर लेते हैं इसके रियर की। तो रियर में क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं देख लेते हैं। तो शुरू करता हूँ यहाँ से। स्टॉप माउंट लैंप मिल जाएगा इस जगह पे, डिफॉगर आपको यहाँ पर मिसिंग मिलने वाला है। ये वोकल फॉर लोकल है, ये अच्छी चीज़ लगने वाली है। और यहाँ पर भी आपको एक लोगो मिल जाता है जो दिखाता है कि भैया ये गाड़ी यहाँ बनती है। अगर टेल लैम्प की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई और प्रयोग नहीं मिलने वाला है कि आपको यहाँ पर एलईडी मिल जाए। नॉर्मल यहाँ पर हेलोजन बल्ब के साथ में ये पूरा का पूरा टेल लैंप मिल जाता है, लेकिन अंदाज़ वही मिलेगा जो आपको टॉप वेरिएंट में मिला है। यहाँ पर आपको पंच की बैजिंग मिल जाएगी, ये अच्छा लगने वाला है, टाटा का लोगो मिल जाएगा और रियर बम्पर पे दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। अच्छी बात है कि यहाँ पर भी रिफ्लेक्टर दे दिया गया है, टॉप वेरिएंट में यहाँ पर रिफ्लेक्टर नहीं मिलता है और एक रिफ्लेक्टर ट्राई एरो के साथ में यहाँ पर मिल जाता है। और यहाँ पर कोई रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं मिलता है क्योंकि ये बेस वेरिएंट है और जब आप इसे एक्सेस करोगे यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। तो क्या क्या चीज़ें आपको रियर में मिल जाएंगी ये भी देख लीजिए। तो यहाँ पर पार्सल ट्रे मिल जाता है, ये अच्छी बात है और ये आपको बहुत अच्छा लगने वाला है क्योंकि बेस वेरिएंट में अमूमन क्या होता है कि जब आप पाँच लाख उनचास हज़ार रुपये खर्च कर रहे होंगे इसके लिए और रिदम पैक के लिए अतिरिक्त पैंतीस हज़ार रुपये दे रहे होंगे तो बहुत सारी चीज़ें मिसिंग रहती है, लेकिन इसमें आपको कुछ मिस नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको ये पार्सल ट्रे मिल गया और एक बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है। 360 लीटर से ज़्यादा का बूट स्पेस यहाँ पर लगभग लगभग आपको मिलता है। और जो यहाँ पर ये आ, मिल रहा है स्पेयर व्हील, इसका साइज़ भी आपको 15 इंच का मिलने वाला है। तो जो आपको बाहर मिल रहा है वही यहाँ पर भी ये मिल जाता है। टायर इन्फ्लेटर इसमें भी आपको बेस वेरिएंट में कंपनी ने दे दिया है, तो ये अच्छी बात है। तो सीख लीजिएगा कैसे इसका प्रयोग किया जाता है, सब कुछ इसमें दिया गया है। इसका तरीका भी आपको मैंने कई सारे वीडियो में जिक्र करके बताया हुआ है, तो इस पर लिखा भी हुआ है, अगर नहीं जानते हो आप तो आप इसे सीख सकते हो। टायर इन्फ्लेटर एक ऐसी चीज़ है जो कभी रास्ते में जहाँ फंसोगे ना, पंचर होगा वहाँ, तो वहाँ पर आपको मदद कर देगा और आपकी डिपेंडेंसी किसी और के ऊपर से ख़त्म हो जाएगी। एक अच्छी चीज़ और है, वो भी बता देता हूँ। यहाँ से इस सीट को आप फोल्ड कर सकते हैं अगर सामान वगैरह रखने की जगह ज़्यादा चाहिए आपको और पीछे बैठने वाले लोग नहीं हैं, तो ये चीज़ आपको अच्छी लग सकती है। कैसे दिखेगा ये मैं दिखा देता हूँ। तो इतनी सारी जगह यहाँ पर आपको पीछे मिल गई जहाँ सामान वगैरह आप रख सकते हैं यहाँ पर। तो ये अच्छी चीज़ लगी। दोबारा इसे सेट करते हैं और फिर लिए चलता हूँ आपको रियर सीट पर और दिखाता हूँ कि वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें और कौन-कौन से फीचर्स और आपको मिलने जा रहे हैं। तो मैं इस प्योर वेरिएंट के रियर सीट पर आ गया हूँ। क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं आपको दिखा देता हूँ। तो अच्छा ही लगने वाला है कि आपको यहाँ पर बढ़िया थाई सपोर्ट मिल जाता है, क्योंकि रियर सीट पर अगर थाई सपोर्ट मिल जाए तो अच्छा है, लेकिन वहीं पर जैसे आप खुश होते हैं ना, ये जो अपराइट पोजीशन है इसकी ज़्यादा वो दुखी कर देती है, अच्छा नहीं लगता है। क्योंकि जब ज़्यादा अपराइट है तो आप जब लंबी दूरी की यात्रा कर रहे होंगे तो वहाँ पर ये डिस्टर्ब करने वाला है। इसका जिक्र मैंने अपने डिटेल रिव्यू में भी किया था। यहाँ पर लेग स्पेस इतना सारा मिल जाता है तो ये अच्छा लगेगा और यहाँ पर भी मिल जाएगा अच्छे से। और अगर तीसरा आदमी बंदा बैठ रहा है यहाँ पर तो भी आराम से बैठने वाला है, ये अच्छी चीज़ है। और साथ ही एक चीज़ बताऊँ, यहाँ पर कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता है, तो नॉर्मल इसे रखा गया है और हेडरेस्ट भी एडजस्टेबल यहाँ पर नहीं है। दोनों दरवाजे पर पानी की बोतल वगैरह रखने की जगह दी गई है और दो स्पीकर, एक वहाँ एक यहाँ पीछे आपको मिल जाता है, लेकिन आपको रोल डाउन यहाँ पे विंडो मिलेगा। तो इस तरीके के आपको इसे करना पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है ये पंच सबसे ज़्यादा बिकने वाली है, क्योंकि बताऊंगा वजह जब मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इतनी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, एसी वगैरह नहीं मिलेगा, लेकिन मुझे बैठकर कोई बुरा नहीं लग रहा है क्योंकि कंफर्टेबल लग रही है मुझे ये सीट। इस पर कोई डिज़ाइन नहीं मिलती है, लेकिन इसकी कुशनिंग मुझे थोड़ी सी हार्ड लगती है, लेकिन फिर भी मुझे कोई बहुत ज़्यादा बुरा नहीं लग रहा है। अब चलते हैं आगे वाली सीट पर और देखते हैं वहाँ पर इस रिदम में यानी कि प्योर रिदम में क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं और वहीं पर आपको पता चलेगा जो इसमें पैक में रिदम पैक के रूप में जोड़ा गया है वो क्या क्या चीज़ें हैं। तो मैं इसमें यानी कि प्योर में फ्रंट सीट पर आ गया हूँ। यहाँ पर अब रिदम है क्योंकि ये रिदम वाला है। अगर ये बेस वेरिएंट होता तो आपको बता दूं ये चीज़ नहीं मिलने वाली थी। जो म्यूजिक सिस्टम चार स्पीकर के साथ में आता है ये नहीं मिलने वाला था। ये 3.5 इंच का है और साथ ही यहाँ पर जो ऑडियो माउंट कंट्रोल दिया गया है ये भी आपको नहीं मिलता। अब क्या करता हूँ मैं अदृश्य हो जाता हूँ और आपको बारीकी से दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें और इसमें मिलती हैं। तो ये है इस प्योर का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इसमें क्या क्या चीज़ें मिल जाएंगी देख लीजिए। तो आपको जो बहुत सारे वेरिएंट में और मिलता है एडवेंचर वगैरह में, वैसे ही इसमें भी मिल जाता है। और कितनी गाड़ी चली है ओडोमीटर पर दिखेगा, कितनी कितना एवरेज आ रहा है वो सब कुछ यहाँ पर दिखता रहेगा। फ्यूल कितना है यहाँ से पता चल जाएगा और ट्रिप ये पूरा का पूरा यहाँ पर आपको दिखता रहेगा। एनालॉग मीटर पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती है, सहूलियतें, और आप यहीं से नॉर्मल तरीके से इसे सेट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर दे दिया गया है। हालांकि जो एसी वेंट दिए गए हैं इसमें वो वाला फील नहीं मिलने वाला है जो कि आपको टॉप वेरिएंट में मिलता है, ये सिर्फ नॉर्मल मिलने वाला है। लेकिन ये अच्छा लगेगा यहाँ पर देख के कि भैया यहाँ पर म्यूजिक सिस्टम दिया गया है, लेकिन ये रिदम पैक है, ये ध्यान रखिएगा, इस वजह से इसमें दिया गया है। इसके लिए आप कीमत चुका रहे हो लगभग पैंतीस हज़ार रुपये, नहीं चुकाओगे तो खाली खाली मिल जाएगा और आपको अलग से इस पर म्यूज़िक सिस्टम लगवाना पड़ेगा। फिर भी मुझे लगता है वो वैल्यू क्रिएट करेगा। एसी वेंट की पोजीशनिंग अच्छी है और टच एंड फील भी यहाँ पर अच्छा लगने वाला है। इसमें चार स्पीकर दिए गए हैं। अगर आप जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं कि उसकी साउंड क्वालिटी कैसी है तो क्या करिएगा, मेरे इंस्टाग्राम पर चले जाइएगा, मैं एक रील डाल दूंगा तो वहाँ पर आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इसमें कैसे ये आवाज़ करता है और क्या रिदम पैक लेकर आपको और कुछ करवाने की ज़रूरत है या नहीं। पर मुझे लगता है सबसे ज़्यादा बिकने वाला है। सामने यहाँ पर आपको पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं दो, तो सामने वाले विंडो को आप यहीं से एक्सेस करते हैं, कर सकते हैं। ये चीज़ अच्छी लगने वाली है और पूरा टच एंड फील आपको यहाँ पर बेहतर लगने वाला है। स्टीयरिंग व्हील को आप ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं या नहीं, ये भी बता देता हूँ। तो येस, आप इसको ऊपर नीचे अपने हिसाब से जितना चाहते हैं इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो टिल्ट की सुविधा इसमें दे दी गई है बेस वेरिएंट में भी, तो ये चीज़ अच्छी जमने वाली है। और यहाँ पर ये रहा ऑडियो माउंटेड कंट्रोल, क्योंकि इसके लिए आप रिदम पैक में पैसा चुका रहे हैं। एसी का पूरा कंट्रोल अगर देखेंगे तो इस तरीके से दिया गया है। यहाँ पर नीचे देख लीजिए, ये ऑटोमेटिक नहीं है लेकिन बहुत ही सफाई के साथ यहाँ पर दे दिया गया है। और नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर यूएसबी चार्जिंग की सुविधा मिल जाती है, यहाँ पर सामान वगैरह रख सकते हैं, ये पूरी व्यवस्था दे दी गई है। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है तो यहाँ पर दिया गया है। ये कैसे काम करेगा ये ऑलरेडी मैं अपने रिव्यू में जिक्र कर चुका हूँ। और बेस वेरिएंट में भी आपको यहाँ पर कप होल्डर मिल जाते हैं। फ्रंट में अगर कुशनिंग की बात करें तो आपको अच्छा लगने वाला है। ये इसकी फ्रंट की सीट है और बहुत ही नॉर्मल रखी गई है, इसमें कोई डिज़ाइन वगैरह नहीं दिया गया है। ग्लव बॉक्स कंपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर ये इस तरीके से दिया गया है और ऐसे आप इसे खोल सकते हैं, इसमें काफ़ी सामान रखने की जगह मिल जाएगी, तो इसमें कोई चेंज नहीं किया गया है। एक कॉम्बिनेशन इसमें बनाया गया है क्योंकि प्योर रिदम है और बेस वेरिएंट होने के बावजूद ये काफ़ी अपील कर रहा है, क्योंकि ये वाला जो कलर है और जो ऊपर है, ये दोनों से मैचिंग इसकी बहुत अच्छी लग रही है और ये आपको दरवाजे पर भी मिल जाता है। तो ये आपको कहीं से निराश नहीं करेगा और मुझे लगता है आने वाले टाइम में इस वेरिएंट के लिए काफ़ी लोग शोरूम का रुख करेंगे, क्योंकि ये मुझे काफ़ी वैल्यू क्रिएट करता हुआ नज़र आ रहा है। अच्छी चीज़ और है कि इसमें आपको, क्योंकि सेफ्टी पर बहुत ध्यान रखती है टाटा, तो यहाँ पर आपको दो एयरबैग मिल जाएंगे, एक यहाँ पे मिलेगा एक साइड में। तो ये अच्छी चीज़ है जो टाटा ने दिया है। सनवाइज़र पे मिरर मिलता है नहीं, ये देख लेते हैं, तो एकदम नहीं मिलता है इस पर सनवाइज़र पे मिरर। दोनों साइड में भी आपको खाली खाली मिल जाएगा। और यहाँ पर ये केबिन लाइट जो दी गई है, ये यहाँ से आप इसे ऑन कर सकते हैं हैलोजन बल्ब के साथ में, तो ये अच्छी लगने वाली है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो टाटा ने इसमें देके अच्छा काम करने की कोशिश की है और हो सकता है ये लोगों को ज़्यादा अपील करे। तो इंटीरियर से ये सारी चीज़ें थी जो मैंने इस प्योर रिदम पैक का दिखा दिया है। तो वीडियो खत्म करने से पहले आपको इसका इंजन भी दिखा देता हूँ, क्योंकि बेस वेरिएंट है, आप सोचेंगे भैया टॉप के साथ आप इतना सब कुछ दिखाते रहते हो, इसको आप भूल गए, तो एकदम नहीं भूलेंगे और इसको अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पर आपको इंसुलेशन प्लेट मिल जाती है, अच्छा लगने वाला है। थ्री सिलेंडर इंजन आपको इसमें मिलता है जो कि 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन है और ये देता है 86 पीएस की शक्ति और 113 एनएम का टॉर्क। पैकेजिंग आपको कैसी लगेगी आपको डिसाइड करना है, देखना है। काफ़ी खाली जगह यहाँ पर मिल जाती है, अगर यहाँ पर देखेंगे ना तो बहुत कुछ ऐसा लगता है कि कोई पार्ट यहाँ पर टाटा लगाना भूल गई है, ये इसमें आपको प्रतीत होने वाला है। लेकिन अब जिस तरीके के इंजन बनते हैं मुझे लगता है उससे आप शिकायत नहीं कर सकते हो, लेकिन ये सब कुछ आपको इस पैकेजिंग के साथ में यहाँ पर मिलता है। तो अब बारी इस वीडियो को ख़त्म करने की। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरा ये डिटेल्ड walkaround इस प्योर रिदम पैक का पसंद आया होगा। फिर भी मुझसे कुछ रह गया, कुछ और जानना जुड़ना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पर चले आए, मेरा इंस्टा हैंडल है Amit Dwivedi, सवाल करें सारे जवाब ले जाएं।